हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। इन्वायरमेंटल स्टडी क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं 500 बेस्ट एमसीक्यू का क्वेश्चन। उसका एक क्लास नंबर 4 है। बाकी क्लास का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 30 से डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है nuclear family refers to. Nuclear family किस फैमिली को कहा जाता है जिसके अंदर चिल्ड्रन होते हैं, पेरेंट्स होते हैं और ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है carrier of dengue disease. Dengue disease का कैरियर कौन सा मस्कीटो है, उसका नाम है एडिस मस्कीटो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, dengue fever is cause by dengue virus and it is mosquito borne disease, it is also called break bone fever. इसके बाद नेक्स्ट नंबर डिस्कस करेंगे वायरस के कारण कौन सा बीमारी होता है। हेपेटाइटिस होता है, उसके बाद चिकन पॉक्स होता है, स्मॉल पॉक्स होता है, बर्ड फ्लू होता है, सार्स सी ओ वी टू होता है जिसको हम लोग कोरोना वायरस बोलते थे, एड्स होता है, इन्फ्लुएंजा होता है, मीजल्स होता है, टेटनस होता है, टाइफाइड होता है। बैक्टीरिया के कारण कौन सा बीमारी होता है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, न्यूमोनिया होता है। फंगी के कारण रिंगवर्म होता है, प्रोटोजोआ के कारण मलेरिया होता है, जॉन्डिस होता है। इसके बाद पैरासाइट के कारण राउंड वर्म, टेपवर्म ये सब होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the respiratory pigment in human being. तो रिस्पिरेटरी पिगमेंट ह्यूमन बीइंग के अंदर उसको क्या कहा जाता है, उसको हेमोग्लोबिन कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी को बायोडाइवर्सिटी के बारे में बताना है, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है। बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज होता है इक्वेटर में, ये सही लग रहा है। डिक्रीज होता है इक्वेटर में, ये गलत है। डिक्रीज नहीं होता, इंक्रीज होता है। Remain same throughout the planet, ये भी गलत है, सेम नहीं रहता है। Has no effect on change, ये भी ऑप्शन क्या है, गलत है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, biodiversity refer to the variety in the life form present on the earth. It is highest in the tropical region around the equator due to the favourable warm and moist climate and it decrease toward the pole. तो इसीलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the unfavourable alteration of environment due to the human activity. तो अनफेवरेबल जो कंडीशन बन जाता है एनवायरनमेंट के अंदर ह्यूमन के एक्टिविटी की वजह से, उसको क्या कहा जाता है, उसको पॉल्यूशन कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is biodegradable waste. यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है इसमें से आप सभी को बताना है कौन सा ऑप्शन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है। प्लास्टिक, पॉलीथीन, ग्लास, ये तीनों जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा option number D, none of this. Biodegradable waste किसको कहा जाता है, जिसको हम लोग ब्रेक कर सकते हैं बैक्टीरिया के माध्यम से, for example paper, food product, cotton, cow dung, organic waste. Non biodegradable waste किसको कहा जाता है, substance that are not broken down in simple molecule, जिसको हम लोग ब्रेक नहीं कर सकते हैं सिंपल मॉलिक्यूल के अंदर, उसको कहा जाता है non biodegradable waste. For example DDT, toxic chemical, metal, polythene, fertilizer, dye, rubber goods, glass, pharmaceutical waste. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the ratio between regional and local species diversity is measured by. Regional और लोकल स्पेसीज को हम लोग कैसे मेजर करते हैं, बीटा डाइवर्सिटी से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीटा और अल्फा डाइवर्सिटी के बारे में आप सभी लोग पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है main reason of continuous decrease of wild life. Wild life का कंटिन्यूअस डिक्रीज होने का मेन रीजन क्या है? डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the carrying capacity of population is determined by. Carrying capacity जो पॉपुलेशन है उसको हम लोग कैसे डिटरमाइन करते हैं? उसको हम लोग लिमिटिंग रिसोर्स से डिटरमाइन करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the formula of exponential population growth. Exponential population growth का फॉर्मूला क्या है? D N by D T equal to R N. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following are not air pollutant. यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है इसमें से आप सभी को बताना है कौन सा एयर पोल्यूटेंट नहीं करता है। कार्बन मोनोऑक्साइड करता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी करता है, सल्फर डाइऑक्साइड भी करता है। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D, none of above यहाँ पे सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है renewable source of energy is. यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है इसमें से आप सभी को बताना है रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कौन सा है। प्लेन्स एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C, coal, petroleum, uranium non renewable source of energy है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे रिन्यूएबल रिसोर्स के बारे में। वो रिसोर्स जो ह्यूमन जब से ह्यूमन लाइफ एग्जिस्ट हुआ है तब से यूज करते जा रहे हैं उसको कहा जाता है रिन्यूएबल रिसोर्स। इसको non conventional source of energy भी कहा जाता है। For example soil, water body, sun, wind, tidal energy, geothermal energy, forest, mountain, wild life, atmospheric resource. इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे non renewable resource. The resource that can not be replace और रीयूज। जो रिसोर्स को हम लोग रिप्लेस और रीयूज नहीं कर सकते हैं एक बार डिस्ट्रॉय होने के बाद, उसको कहा जाता है non renewable resource. For example coal, oil, nuclear energy, petroleum, natural gas, battery, ये सब क्या है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स का एग्जाम्पल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है cement factory labourer are prone to. Cement factory में जो लेबर होते हैं उनको क्या प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है? ल्यूकेमिया नहीं देखने के लिए मिलता है, बोन मेरो नहीं देखने के लिए मिलता है, ये दोनों कैंसर के कारण होता है। एस्बेस्टोसिस ये भी नहीं देखने के लिए मिलता है। तो फाइनली इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है growing agriculture crop between row of planted tree, उसको क्या कहा जाता है? उसको टुंगिया सिस्टम कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C, growing agriculture crop between planted tree are one of this procedure to avoid the land crisis in India. This process is also known as Tungia farming. In this farming the farmer plant crops between the forest plantation rows. इस वीडियो में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.